सम्मानित किसान भाइयों, आज हम आपको हाइब्रिड भिंडी उगाने का तरीका बताएंगे। ये किस प्रकार उगाई जा सकती है और इससे भारी मुनाफा किस प्रकार कमाया जा सकता है। तो आप सबसे पहले अपनी ज़मीन तैयार कीजिए, इसको तीन से चार बार जोतिए और इसको समतल कीजिए। और ज़मीन तैयार करने से पहले आप ट्राइकोडर्मा दो किलो एकड़ के हिसाब से आप गोबर के खाद में मिलाकर रख दीजिए और ये छाया में रखना चाहिए, जिससे इसकी जो क्षमता है वो बढ़ जाती है। फिर इस गोबर के खाद को बाकी गोबर के खाद में मिलाकर पूरे खेत में बखेर देना चाहिए और उसके पश्चात एक फीट चौड़ी नालियाँ बनानी चाहिए। एक फीट चौड़ी नालियाँ बनाकर आप उसमें भिंडी का बीज बोना है। इसके लिए आप बीज की मात्रा बता देते हैं। हाइब्रिड भिंडी का बीज आपको करीब दो किलो एकड़ के हिसाब से पर्याप्त होता है। दो किलो बीज अगर है तो वो एक एकड़ में पर्याप्त होता है। इसे आप लगा दीजिए और आप ये इसकी जो दूरी रखेंगे वो आप पौधे से पौधे की दूरी तीस सेंटीमीटर होनी चाहिए और इसकी जो आपने नाली जो बनाई है उसके हिसाब से करीब ये साठ सेंटीमीटर इसकी दूरी आ जाएगी। ये एक आदर्श दूरी होती है, इससे पौधे का अच्छा विकास मिलेगा और अच्छा उत्पादन मिलेगा। और इस भिंडी को बोने के बाद आप इसको तुरंत पानी दीजिए और पानी देने के समय ये सावधानी रखनी चाहिए कि जो हमारी नाली है वो आधी भरनी चाहिए और आधी जो नमी है वो सोख लेगी और हमारी भिंडी अच्छी प्रकार जमेगी। ज़्यादा पानी देने से भी भिंडी के जमने की समस्या आ जाती है, तो आप आधी नाली भरकर पानी दीजिए और और इसके सावधानी बरतनी चाहिए कि हम जो पानी ज़्यादा भरे नहीं और निकालने की व्यवस्था होनी चाहिए। और समय समय पर आप इसकी देखभाल करते रहिए। कोई कीड़ा आता है या कोई फंगस आती है या कोई बीमारी आती है, उसका समय पर आप दवाई का स्प्रे कीजिए। इस प्रकार आपको अच्छा मुनाफा मिलेगा, अच्छी फसल मिलेगी और आप एक सफल किसान बन सकेंगे। और यदि आपको कोई वैरायटी मालूम करनी है तो हम आपको वैरायटी बता सकते हैं। आप कमेंट बॉक्स में जाकर वैरायटी हमसे पूछ सकते हैं, क्योंकि आप किस एरिया के रहने वाले हैं उस एरिया के हिसाब से वैरायटी बताई जाएगी, क्योंकि हर एरिया में अलग वैरायटी सफल होती है। और यदि इसमें कोई बीमारी आती है उसके बारे में आप हमसे पूछ सकते हैं, आपको उचित मार्गदर्शन मिलेगा। और इसे बात को हम यहीं समाप्त करते हैं। अगली बार एक नया टॉपिक लेकर फिर आएंगे। नमस्कार।